Internet की दुनिया में सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियोस बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही हैं जो एक्चुअल में रियल है ही नहीं। जी हाँ, नकली हैं, यानी fake. इन वीडियोस या फोटोज़ को ऐसे एडिट करके तैयार किया जाता है जिससे इसे पहचान पाना एक नॉर्मल यूज़र के लिए बेहद मुश्किल है। इसे deepfake के नाम से जाना जाता है।
Deepfake क्या कर सकता है और कितना बड़ा संकट पैदा कर सकता है और उसमें जो चाहे वो बना सकते हैं जी। मैंने अभी एक वीडियो देखा जिसमें मैं गरबे गा रहा हूं और मैं खुद भी देख रहा क्या बढ़िया बना है। <laughs>
इस वीडियो क्लिप में आपने देखा कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी deepfake के शिकार होने से नहीं बच पाए, तो हम सब तो आम जनता हैं। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि deepfake फ्यूचर में क्या-क्या कर सकता है और हमें कितना सावधान और सतर्क रहने की ज़रूरत है। हमारे देश में तीन में से एक आदमी को डेली deepfake का शिकार बनाया जा रहा है। आखिर ये कौन कर रहा है, कैसे करता है और क्यों कर रहा है, जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। 2017 में पहली बार deepfake सामने आया था, जब एक रेडिट यूज़र ने कई सारे deepfake वीडियोस क्रिएट किए थे। इसका पर्पस केवल एंटरटेनमेंट नहीं है, किसी को बदनाम करना या फिर स्कैम करना भी होता है। क्या है deepfake? किसी रियल वीडियो और फोटो में दूसरे के चेहरे को फिट कर देने को deepfake नाम दिया गया है। इसमें किसी भी फोटो, वीडियो और ऑडियो को मैनिपुलेट करके उसे बिल्कुल अलग बनाया जाता है, जिससे कोई भी नकली को भी असली समझ बैठेगा। इसके लिए Machine learning और Artificial intelligence का सहारा लिया जाता है। Deepfake टर्म को डीप लर्निंग से लिया गया है। Deepfake technology machine learning का पार्ट है और ये आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क पर बेस्ड है। इसमें कई सारे fake कंटेंट को असली कंटेंट की तरह दिखाया जाता है। हमने ये तो जान लिया कि deepfake क्या होता है, अब जानते हैं कि कैसे बनाई जाती है deepfake videos. Deepfake videos बनाने के लिए ऑटो इनकोडर नामक एक न्यूरल नेटवर्क स्ट्रक्चर होता है। इसके दो पार्ट्स होते हैं, एनकोडर और डिकोडर। एनकोडर असली कंटेंट को अच्छी तरह से रीड करता है, फिर एक fake वीडियो क्रिएट करने के लिए डिकोडर नेटवर्क को ट्रांसफ़र कर देता है। इसके बाद एक ऐसा वीडियो तैयार होकर मिल जाता है जिसमें चेहरा तो बदला हुआ होता है, लेकिन वीडियो और फोटो किसी और की होती है। कैसे पहचानें कि कोई वीडियो या फोटो या ऑडियो deepfake है या नहीं?
Deepfake video इतने परफेक्ट होते हैं कि इन्हें पहचान पाना बेहद मुश्किल होता है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। कुछ चीज़ों को बारीकी से देखना होगा। वीडियो में दिखने वाले पर्सन के फेशियल एक्सप्रेशन, आंखों की बनावट और बॉडी स्टाइल पर गौर करना होगा। जनरली इन वीडियोस में बॉडी और फेस का कलर मैच नहीं करता है। साथ ही लिप सिंकिंग पर ध्यान देना होगा, जो जनरली मैच नहीं करती है। Deepfake वीडियोस को पहचानने के लिए कुछ ai tools भी अवेलेबल हैं, जैसे AI और नॉट और हाइव मॉडरेशन। और इस तरह के और भी कई वेबसाइट्स हैं जो deepfake वीडियोस को पहचानने में मदद कर सकती है, जैसे deepfake detector dot com और एम आई टी यूनिवर्सिटी की डिटेक्ट deepfakes, जो आसानी से AI जनरेटेड वीडियोस या फ़ोटोज़ को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। तो इन ai tools का यूज़ करके हम आसानी से जान सकते हैं कि कोई भी वीडियो या फ़ोटो deepfake है या नहीं। Deepfake का शिकार होने पर उसकी शिकायत कहाँ और किससे करें? Deepfake का शिकार होने पर पीड़ित व्यक्ति दो तरीके से शिकायत कर सकता है। पहला, एफआईआर। अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाकर सभी साक्ष्यों और घटनाओं के आधार पर एक एफआईआर दर्ज कर सकता है। और दूसरा तरीका है कि पीड़ित व्यक्ति सरकार की अधिकृत साइबर सेल की वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन घर पर बैठे ही deepfake की शिकायत कर सकता है। अगर इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। Stay safe, stay healthy. Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।